नमस्कार साथियों, जय हिंद। RPMBRIDGE यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। psychology के पार्ट नंबर 12 में आप सभी लोग इस समय जुड़े हुए हैं। पार्ट ग्यारह ऑलरेडी आ चुके हैं, तो वो आप लोग प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। आज का वीडियो आपका पार्ट नंबर 12 है, तो चलिए आइए बिना देरी किए हुए शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप सबको पता है कि रोजाना मैं सुबह 11 बजे एक वीडियो प्रोवाइड कराता हूं उत्तर प्रदेश शिक्षक भर्ती प्रक्रिया के लिए। जब तक एग्जाम तक आपका ये जो है सीरीज कंटिन्यू चलती रहेगी। तो इस सीरीज को देखने के लिए आप सभी लोग हमारे यूट्यूब चैनल RPMBRIDGE को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और साथ ही अपने साथियों को भी सब्सक्राइब करने को बोलिए, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज यहाँ पर हमने स्टार्ट की है आप सभी के उत्तर प्रदेश यानी कि सुपर टेट के एग्जाम के लिए। तो चलिए बिना देरी किए हुए शुरुआत करते हैं और आज की श्रृंखला का। तो लिखा हुआ है, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, तो इस टॉपिक पर आज हम बात करने वाले हैं। पियाजे ने इसके दो भागों में बांटा है। कौन कौन से दो भाग? पूर्व संप्रत्यात्मक अवस्था यानी कि दो से चार वर्ष, इस अवस्था में बालक में सूचकता का गुण आ जाता है जिसमें संकेत और चिन्ह शामिल होते हैं। पियाजे ने इस अवस्था की दो सीमाएं मानी हैं, जीववाद एवं आत्मकेंद्रता। पॉइंट नंबर बी की बात करें तो अंतर्दर्शीय विधि यानी कि चार से सात वर्ष, इस अवस्था में निम्नलिखित गुण पाए जाते हैं। संरक्षण का अभाव, अपलटा विपन क्रम या गिनती, वर्णमाला इत्यादि की शुरुआत या केंद्रीकरण, ये चीज़ें घटनाएं होती हैं चार से सात वर्ष की अवस्था में। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था को आइए जानते हैं कि संरक्षण, पलटा विपन, विकेंद्रीकरण, तार्किक चिंतन की शुरुआत, कार्यकरण, वर्गीकरण, श्रृंखला और क्रम परिपक्व। चलिए आगे बढ़ते हैं। औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था की अगर बात करें तो अपसारी चिंतन परिपक्व, ये पॉइंट नंबर वन इंपॉर्टेंट है। तार्किक चिंतन परिपक्व, संकल्पनात्मक चिंतन, वस्तुनिष्ठता एवं वास्तविकतावादी चिंतन। आगे बढ़ते हैं। नैतिक विकास के सिद्धांत की अगर हम बात करें तो विषमांगी प्रायत नैतिक यथार्थवाद अवस्था पाँच से नौ वर्ष अवस्था को माना गया है। नैतिक निश्चित है, जिसे ईश्वर या माता पिता ने बनाया है, इसे बदला नहीं जा सकता, जैसे जीव की जीव को मारना पाप है। पॉइंट नंबर टू की बात करें, स्वायत्त सहयोगात्मक सापेक्षिक नैतिकता नौ से दस वर्ष या आगे भी नैतिकता निश्चित नहीं है, यह परिस्थितिगत है, इसे बदला जा सकता है, जैसे जीव को मारना पाप है, यह जानने वाले बालक का आर्मी में भर्ती होना। नोट, इस सिद्धांत के लिए पियाजे ने साक्षात्कार विधि का प्रयोग किया है, तो याद रखना है ये नोट आपको। भाषा एवं विचार का सिद्धांत, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सिद्धांत है, तो आपको अच्छे से समझते हुए चलना है कि पियाजे की भाषा का विभाजन जो है, पियाजे ने भाषा को दो भागों में बांटा है। नंबर एक, अकेंद्रित भाषा, अहम केंद्रित भाषा शैशवावस्था में पाई जाती है और ये एक तरफा होती है। समाजीकृत भाषा की बात करें तो यह भाषा शैशवावस्था से आगे पाई जाती है और ये दो तरफा होती है। विचार भाषा से पहले तुम एक पागल हो, यह कथन एक प्रेमी एक प्रेमिका से कहता है या डॉक्टर एक मरीज से कहता है, दोनों जगह भाषा एक ही होगी पर विचार अलग-अलग होंगे।
आगे बढ़ते हैं। लॉरेंस कोहलबर्ग की बात करें तो कोहलबर्ग का पूरा नाम है लॉरेंस कोहलबर्ग। तो कोहलबर्ग ने नैतिक विकास का सिद्धांत दिया, बहुत ही इंपॉर्टेंट सिद्धांत है। इनका यह सिद्धांत हिंज नामक एक व्यक्ति के अध्ययन पर आधारित है जिसकी पत्नी को कैंसर था। तो ये आपको लाइन नोट कर लेनी है, कॉपी में लिख लेनी है, याद रखना है। पॉइंट नंबर तीन की बात करें, उनका प्रेम दस से सोलह वर्ष के सिर्फ बालकों बालकों पर किया गया है। उनके सिद्धांत में तीन शब्द महत्वपूर्ण हैं, कौन कौन सी? नैतिक तर्कना, नैतिक दुविधा या नैतिक कार्रवाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। नैतिक नैतिक विकास के तीन चरण हैं। पूर्व नैतिक अवस्था यानी कि तीन से दस वर्ष, तीन से दस वर्ष की अवस्था को क्या कहा जाता है? पूर्व नैतिक अवस्था। आत्मकेंद्रित यांत्रिक सापेक्ष नैतिकता, स्वार्थी व्यवहार, सारी मिठाई मुझे दे दो, यानी कि इसमें ये स्वार्थ है। नैतिक दुविधा, दंड एवं आज्ञा पालन, माता पिता का नियंत्रण, कुछ मिठाई छोटे भाई को दे दो। चलिए आगे बढ़ते हैं। नैतिक अवस्था की बात करें तो पूर्व नैतिक अवस्था कहाँ तक है? दस वर्ष तक, और दस से तेरह वर्ष की अवस्था को कहा जाता है नैतिक अवस्था। अच्छा लड़का या अच्छा लड़की एक सामाजिक संकुचन अवस्था, प्रशंसा पाने के लिए दूसरों का अनुकरण, नैतिक शर्मा जी के बेटे जैसा बनो, तो ये क्या है? नैतिक अवस्था। दुविधा, कानून एवं कानून एवं व्यवस्था अवस्था, कानून मानते हुए आत्मनिर्भरता, मैं अपना निर्णय खुद लूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। उत्तर नैतिक अवस्था की अगर बात करें तो सामाजिक अनुबंध अवस्था, अपना अपना हित देखना, तुम अपना टिफिन मेरे साथ शेयर करो, कल मैंने तुम्हारे साथ किया था, तो ये क्या है? उत्तर नैतिक अवस्था का एग्जाम्पल है। नैतिक दुविधा की बात करें तो सार्वभौमिक नैतिकता यानी परोपकार, तुम खा लो मैं भूखा रहता हूँ, यानी कि परोपकार। आगे बढ़ते हैं। आलोचनाएं की अगर बात करें तो कोहलबर्ग का प्रयोग सिर्फ बालकों पर हुआ था, इसलिए महिला नैतिकता पर कुछ न लिखने के कारण उनकी आलोचना की गई है। पॉइंट नंबर टू की बात करें, उनके चरण सभी संस्कृतियों में एक जैसे ही हैं, जो कि संभव नहीं है, यह भी उनकी एक आलोचना का कारण है। आगे बढ़ते हैं। बुद्धि की अगर बात करें तो परिभाषा कहें बुद्धि समायोजन की क्षमता है। पॉइंट नंबर टू, बुद्धि बहुआयामी प्रतिभा है जिसमें कई योग्यताएं शामिल होती हैं। पॉइंट नंबर तीन की बात करें, समस्या समाधान की क्षमता। बुद्धि के प्रकार कौन कौन से होते हैं? थॉर्नडाइक के बुद्धि के तीन प्रकार हैं, मूर्त या यांत्रिक बुद्धि, अमूर्त बुद्धि या फिर सामाजिक बुद्धि। आगे बढ़ते हैं। बुद्धि के सिद्धांत की अगर बात करें तो बहुबुद्धि सिद्धांत हार्वर्ड गार्डनर ने दिया है। बुद्धि एक तत्व नहीं है बल्कि यह एक कई बौद्धिक क्षमताओं का समूह है। पॉइंट नंबर टू, हमारी बुद्धि दस बौद्धिक क्षमताओं से मिलकर बनी है, क्योंकि वातावरण किसी एक के लिए अनुकूल मिलता है इसलिए बाकी के नौ दब जाती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। गार्डनर की दस क्षमताएं। एक नंबर पॉइंट नंबर एक, भाषाई बुद्धि। इस क्षमता में वे व्यक्ति आते हैं जो भाषा प्रयोग में सबसे ज़्यादा निपुण हों, जैसे कवि, राजनेता, साधु संत। पॉइंट नंबर टू पर अगर चर्चा करें तो तार्किक गणितीय बुद्धि, वे व्यक्ति जो तर्क क्षमता एवं गणितीय क्षमता में सबसे आगे हैं, जैसे गणित, वैज्ञानिक।
पॉइंट नंबर तीन की बात करें, स्थानिक बुद्धि वे व्यक्ति जो स्थान को, स्थान और क्रम को सबसे ज़्यादा महत्व देते हैं, जैसे अंतरिक्ष यात्री, चित्रकार या फिर कार्टूनिस्ट। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। शारीरिक गतिक बुद्धि ऐसे व्यक्ति जो गतिशील अवस्थाओं में निर्णय लेने में निपुण हो, जैसे बस का ड्राइवर, धावक, खिलाड़ी या फिर इत्यादि। पॉइंट नंबर पाँच की बात करें, अंतर्व्यक्तिक बुद्धि में क्या होता है, तो एक व्यक्ति जो दूसरे व्यक्ति की मनोदशा, भावनाओं आदि को समझकर उनमें से कोई भी कार्य कर ले, जैसे सेल्समैन, बीमा एजेंट, राजनेता, साधु संत इत्यादि। पॉइंट नंबर छः की बात करें, अंतराव्यक्तिक विधि ऐसे लोग जो खुद को किसी भी परिस्थिति में समायोजित कर लें, जैसे शिक्षक, अभिभावक या फिर इत्यादि। संगीतीय बुद्धि की बात करें, वे व्यक्ति जो संगीत के राग एवं लय की गहरी समझ रखते हैं, जैसे गीतकार, संगीतकार या फिर गायक। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्राकृतिक बुद्धि की अगर बात करें, वे व्यक्ति जो जीव जंतुओं, पेड़ पौधों या खनिजों की गहरी समझ रखते हैं, जैसे जंतु विज्ञानी, वनस्पति शास्त्री इत्यादि। पॉइंट नंबर नौ की बात करें, आध्यात्मिक बुद्धि वह बुद्धि साधु संतों, पादरियों या फकीरों में इत्यादि होती है। पॉइंट नंबर दस की बात करें, अस्तित्ववादी बुद्धि वे लोग जो ब्रह्मांड के अस्तित्व या खुद के अस्तित्व का अर्थ ढूंढते हो, जैसे दार्शनिक, वैज्ञानिक, साधु संत इत्यादि। आगे बढ़ते हैं, प्रमुख बिंदु, अगर सभी के लिए उचित वातावरण उपलब्ध हो जाए तो सभी दस बौद्धिक क्षमताएं उच्च स्तर तक विकसित की जा सकती हैं। पॉइंट नंबर टू, अलग अलग शिक्षकों को अलग अलग बौद्धिक क्षमताओं की सहायता से सीखना चाहिए। पॉइंट नंबर थ्री की हो सकता है कुछ लोग जीवन के शुरू में बुरा और बाद में अच्छा प्रदर्शन करें। पॉइंट नंबर फोर की बात करें तो क्योंकि ये सिद्धांत बहुत बड़ा है, इसलिए इसके द्वारा बुद्धि परीक्षण बहुत मुश्किल है। चलिए तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं पार्ट नंबर तेरह में कुछ ही देर में, यानी कि जस्ट अगले दिन आप लोग तैयार रहिएगा। तो आपको बताना है प्यारे साथियों, श्रृंखला आपको कैसी लगी, बहुत ही महत्वपूर्ण श्रृंखला हमने यहाँ पर स्टार्ट की है, तो श्रृंखला को देखना ना भूलें और अपने साथियों को भी शेयर करें। और अभी तक जो भी हमारे चैनल पर, यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। धन्यवाद।